नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि चारों तरफ जो माहौल इस वक्त सियासी घमासान के बीच में फंसा हुआ है, इस दाव पेच के बीच में सबसे बड़ा नाम EVM को लेकर के हमेशा से सामने आता रहता है, लेकिन अब EVM का ही यहाँ पर झंझट हटाते हुए जो है प्रशासन नजर आ रही है। जो आपको बता दें कि gujarat में अगली बारी gujarat विधानसभा पूरी तरह पेपरलेस होगी। विधानसभा का सारा कामकाज अभी कागज पर हो रहा है, वो पूरा कामकाज पेपरलेस हो जाएगा। gujarat विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर नीमा आचार्य ने ये जानकारी एक न्यूज़पेपर को दी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के डिजिटल इंडिया कार्यक्रम में ई gujarat विधानसभा भी पेपरलेस बनकर अपना योगदान देगी। केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्रालय के निर्देश में देश भर में लोकसभा, राज्यसभा, राज्यों की विधानसभाओं और विधान परिषदों के विधायी कार्य को पेपरलेस बनाया जा रहा है। इसके तहत सिंगल प्लेटफॉर्म पर डिजिटलीकरण national ई विधान एप्लीकेशन पोर्टल से जोड़ा जा सकता है। इसी कड़ी में gujarat विधानसभा के इस साल होने वाले चुनाव के बाद सभी निर्वाचित विधायकों को पहली बार पेपरलेस कार्रवाई का हिस्सा बनने का यह नया अनुभव होगा। नेवा पोर्टल उन प्रक्रियाओं को स्वचालित करेगा जो विधानसभा सदन के पेपरलेस कामकाज और सूचनाओं के डिजिटल आदान-प्रदान के लिए जरूरी है। इसके तहत डिजिटल विधायिका कामकाज सुविधा, दैनिक कामकाज पत्र, सभी प्रकार के प्रश्नों और सूचनाओं का प्रस्तुतिकरण, प्रोसेसिंग, सभी कागजात और रिपोर्ट को इलेक्ट्रॉनिक रूप में रखना, प्रश्न शाखा, सदस्य पोर्टल, सदस्यों की सुविधाएं, वेब कास्टिंग के मॉड्यूल विकसित और लागू किए जाएंगे। दूसरे चरण में इन क्षेत्रों के कार्यों में सुधार होगा। डिजिटल अभिलेखागार, पुस्तकालय, स्वचालन, खरीद और स्टोर, ई निर्वाचन क्षेत्र, शिकायत निवारण, सदन की विशिष्ट आवश्यकता के अनुसार कोई अन्य सुधार भी किए जा सकेंगे। फिलहाल इन हाउस ऑटोमेशन का कार्य चल रहा है। ये कार्य तीन चार महीने में पूरा होगा। अगली gujarat विधानसभा में पूर्णतः नेवा सिस्टम आरंभ होगा। बजट सॉफ्टवेयर में तैयार हो रहा है। 2018 से पेपर को पब्लिक पोर्टल कर करना आरंभ किया गया। पुराने विधायकों को भी पेपरलेस कामकाज की आदत हो गई है, वहीं नए विधायकों को भी प्रशिक्षित किया जा रहा है। मोबाइल फोन पर कागजात उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। नए विधायकों को भी प्रशिक्षित करने पर धीरे धीरे आदत हो जाएगी। आपको बता दें कि वर्तमान में कागज पर उपलब्ध सारा कामकाज नेवा पोर्टल पर भी उपलब्ध करवाया जाएगा। एक हजार दस्तावेज पोर्टल पर अपलोड किए गए हैं। भविष्य में संपूर्ण कामकाज इसी पोर्टल पर ही उपलब्ध होगा। विधायकों के लिए सिक्योर लॉगिन सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी ताकि वे अपना दस्तावेज देख सके। एक रिपोर्ट के लिए तीस हजार कागज काम आते हैं। विधानसभा में सॉफ्ट कॉपी और कागज पर भी दस्तावेज लिए जा रहे हैं। अब एक रिपोर्ट की तीन सौ के बजाय सौ प्रतियां ले रहे हैं। ई विधान आरंभ होने पर पांच प्रतियों से भी काम चलाना संभव होगा।
आपको बता दें कि ये पूरा मामला जो है वो अब इसलिए उठाया जा रहा है क्योंकि बार बार EVM के ऊपर उठ रहे सवालों से कहीं ना कहीं प्रशासन भी जो है अब यहाँ पर स्तब्ध हो चुकी है। अब देखना यही होगा कि जब ई पेपर का ज़माना आएगा तब क्या फिर से उसके ऊपर भी सवाल उठेंगे चुनावों के बीच में या नहीं। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और तमाम ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए SPN9news.